तो चली आज हम बनाएंगे आलू चॉप अभी अंडे के साथ यह घर में सब को बहुत ही पसंद है और यह खाने में बहुत ही टेस्ट होता है और इसे बनाना विल्कुल आसार है तो चली है श्टार्ट करते हैं बनाना कैसे तो यहाँ पर हम लेंगे चार अंडे उबले हुए यह बोल ये काप अवरा अंटे कट कर लेंगे श्टार्ट के लेंगे विल्क बनाइयाँ थीसदो सैंडे फेरा जाशा और यहां पर लेंगे चली हे बेंगे चार आलू यहां के वी निड़ाँ हम रण गवाल में अग् कप देसन साटे प Нच कट़अ यह नहीं लखैंएशी जीरा पाउडर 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 प पानी उसे बेटर बना लिए थोड़ा सावर पानी आड़ करें यहां पर हमारा बेटर तेयार हो इसे रख देंगे पांच मिनट के लिए और इसके अंदर के जॉलु के स्टेपिंग उत तेयार कर लेते हैं तो हमने यहां गय सावन करके उस पर रखी उकड़ाई जिसमें तेल डालींहें चिद्रा प्याच चौक देंगे एक चमा चद्रक चौक की उगए उसे मिर्ची कटी होई बारी यहां सफ्राइब करें परेफियां तो हमास कालीमीस पाडर एक चुटती हो साथ हमादा दालिग थोड़ा साथा लगी मृगा अशार पावरर कालीमीस पाडर एक च केस के हिसाफ से नमाद इन सब कच्छी तरह से मिक्स करेंगे अब इसमें डाल दें मिक्स के हुए आलू और साथ ही ढालें और ट्राइ किये दन्य परता इन सब कच्छी तरह से मिक्स करेंगे अब देख सकते कि आलू यह बढ़ी है से ठंटा हो गया है हाथ में इस तरह से हलका सतेल लगाए और अलू को मिक्सर को अच्छी तरह से फ्लैट टर ले अंडा को इस तरह से फ्लैट लगा रखे और उपर से कवार कर देंगे तो सभी को हमें इस तरह से कर ले लिए तो हमने सभी यालू की मिक्सर को अंडा के इस तरह से कोट कर लिए अब चलते इसे फ्राइ करने तो यहां पर हमारा तेल भी गरम है और हम इस तरह से बेशन मेकर कर दिप करेंगे और से गरम तेल नहीं दाल दिल नहीं तो फ्रेंज आप देख सकते हैं कि हमारा अंडा चुप कितना भेतिने सफ्राई हो चुका है अब हम इस इनकाल लेगते हैं तो फ्रेंज आप इस तरह से नास्ता बनाएं और बारिस के दिनों का मज़ा लें वीडियो पसना ही तरह लैक करें चैनल पर नाएं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और मिलते हैं इस वीडियो में तब तक लिए आपीज